आज हम दूद दिलारी बना रहे हैं अपनी एक बेहन की फर्माईश पर दूद दिलारी बनाने के लिए हमें इन चीजों की जरूरत है दूद वन एन हाफ लीटर, एवाइपरेटिड मिल्क एक कैन, सेमिया चावलों की एक कप, चीनी आधा कप या टूटेज, खोया आधा कप, हरिय लाइची छे अदर, रोज वाटर एक टेबल स्पून, वनेला कस्टब चार टेबल स्पून, फूट कलर, रेड, ग्रीन, औरंज गार्मिश के लिए केला, अनार, अंगूर, रस गुले, गुलाब जामन, जेली, रेड और ग्रीन अब हमने एक पैल में चार पांच कप पानी लेकर उबाल लेना है, और सेविया हमने लेनी है चावलों की, एक कप के बराबर, इस तरह से हमने इनको छोटा छोटा काट तोड़ लेना है, और इनको हमने बॉइल कर लेना है, अब कि फलिए हमने अओं, अब हमने तीड एक चानी में डाल देना है, कि सेवियों को हमने अओं एक चानी में डालकर उपर suppapat नदा एक फाल कर से थनुपानी अब हमने तीड़ती प्यालियों में एक टी स्पून लेमन जूस और थोड़ता पानी और फूड कलर डाल दिया है सेमियों को हम कलर में पांच मिनुट तक रखेंगे सेमियों को हमने ठंडे पानी से अच्छी तरह से वाश करके पेपर टावल पर पहला दिया है ताकि यह ड्राइ हो जाए 4 टेपल स्पून कस्टर्ड पाउडर और 1 कप दूद डाल कर हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है अब हमने एक पैन में 6 कप दूद डालना है और साथ ही हमने तीन अदर अलाईची के ताने डाव दे में तो और दूद को हमने उबालना है दूद हमारा उबल चुका है अब हमने इसमें कस्टर्ड डाल देना है ठोड़ा ठोड़ा करके और इसको मिक्स करते रहना है दूद को भी हमने मसलसल चमचा हिलाते रहना है ताकि नीचे न लगे अब हमने इसको तब तक पकाना है जब तक यह थिक हो जाए कस्टर्ड हमारा थिक हो चुका है अब हमने इसमें चीनी डालनी है चीनी हम डालेंगे छेटे बस्पून चीनी टू टेस्ट आप इतनी भी चाहें डालें अब कस्टर्ड हमारा रैडी है चीनी हम मिक्स कर देते हैं अब हमने पैन में दूद लेना है दो कप रेगलर दूद जो हमने बॉल करना है सेवियों को हमने आदा कब दूद और आईस में डाल कर रखतिया है ताके जो भी इनका पाल्तू कलर है जू निकल जाए अगर आपको कलर वाली सेवियं मिलती हैं तो आप वो वाली यूज़े भी यूज़े अनको घर में तैयार किया है दूद को हमने उबाल लिया है, अब हमने इसमें अलाइची के दाने डाल देने हैं, तीन अदर अलाइची के दाने, और साथ ही एवाइपरेटिड मिल्क डाल देना है, एक केन, और खोया डाल देना है, आदा कब, अब हमने अची तरह से खोय को मिक्स कर देना है, और इसको थोड़ा पकाना है, ताके दूद जो है यह गाड़ा हो जाए, दूद हमारा अची तरह से गाड़ा हो चुका है, पिल्कुल रबडी की सी शकल बन गई है, अब हमने इसमें चीनी डालनी है, हम डालेंगे चार टीबल स्पून, शुगर टू टेस्ट कर लें, जितनी भी आप लाइक करें, और साथ ही हमने रोज वाटर डाल देना है, एक टेबल स्पून, अब हम वेट करेंगे, दूद हमारा ठंडा हो जाए, फिर हम इसमें सेविय शामिल करतेंगे, सबसे पहले हमने कस्टड डालना है, अब हमने रबड़ी डालनी है, अब हमने सेविय डालनी है, अब हमने केला रखना है, अब हमने रस गुले रखने है, अब हमने जैलो और गुलाब जामन रखती है, अब हमने अंगूर और अनार रखती है, हमारी मज़ेदार दूद दिलारी तयार है, आप भी बनाएए, खुट भी खाएए, सब को खिलाएए, अलाहाफिज, बनाएए, अलाहाफिज, झाल झाल